जय हिंद दोस्तों, मैं आप लोगों को आज की Mumbai की पांच बड़ी खबरें बता देता हूं। पहली खबर यह है कि Nupur Sharma को Mumbai पुलिस ढूंढ नहीं पाई है। Nupur Sharma को समन देने के लिए दिल्ली में गई थी Mumbai पुलिस, लेकिन Nupur Sharma Mumbai पुलिस की पहुंच के बाहर है। दूसरी खबर यह है कि MLC चुनाव में वोट करने के लिए बॉम्बे हाईकोर्ट ने Anil Deshmukh और Nawab Malik को इजाज़त नहीं दी है। कुछ ही दिनों में महाराष्ट्र के MLC चुनाव होने वाले हैं। जैसे राज्यसभा में परमिशन नहीं मिली थी इन दोनों को, वैसे ही MLC चुनाव में भी वोट करने की परमिशन नहीं मिली है। तीसरी खबर यह है कि Ranji Trophy में Mumbai की टीम फाइनल में पहुंच गई है और कहीं ना कहीं Mumbai का मुकाबला मध्य प्रदेश से होगा Ranji Trophy की फाइनल में। चौथी खबर यह है कि 20 June से Western Railway Line में 8 और AC Local Train दौड़ेगी। तो कहीं ना कहीं ये मुंबईकर्स के लिए काफ़ी अच्छी खबर है कि ये 8 और AC Local Train ज़्यादा दौड़ेगी। पांचवी खबर यह है कि Mumbai में आज 2054 Corona Positive patient report हुए, 1743 Recover हुए। तो अभी कोरोना एक्टिव पेशेंट्स का आंकड़ा 13,500 से ज़्यादा हो चुका है Mumbai का। तो दोस्तों ये है Mumbai की टॉप 5 news आज की, यानी 18 June 2022 की। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूँगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.